और जब गंगाजी आई है तो गुरुजी ने गंगाजी का दर्शन कराया, गंगाजी का पूजन भी कराया और दर्शन पूजन कराने के साथ साथ रामजी को गाधी सूनू सब कथा सुनाई क्या सुनाई है? पूरी की पूरी कथा सुनाई है किसकी कता जही प्रकार सुर्शरी मही आई कि गंगा जी इस धराधाम पर कैसे आई अब गुरुदेव जो है विश्वा मित्र जी वो चाहते तो कहते राम जी ये गंगा मैया है इनको प्रणाम करो पूजा करो और चलो ऐसे भी कर सकते तो क्या जरूरती राम जी को पूरी की पूरी कथा सुनाने की राम जी को गंगा उतरण की कथा इसलिए सुनाई है विश्वा मित्र जी राम जी से कहना चाहरे हैं कि राम ये तुम्हारे वन्ष का प्रताप है जिसके कारण स्वर्ग में बहने वाली सुर्शरी को प्रत्वी पर आना पड़ा ये किसके वन्स का गौरव है तुम्हारे वरिश्टा और राम आज ऐसा ही प्रताप और ऐसी ही प्रभुता का तुम्हें प्रदर्शन करना है या तुम्हें अपनी ऐसी ही प्रभूता दिखानी है कहाँ पर जनकपुर में राम जी को धनुस तोड़ना है न तो गुरु जी ने राम जी के आत्म विश्वास को बढ़ा दे गुरु कौन है जो प्रतेक परिस्थती में शिश्य के आत्म विश्वास को बढ़ा दे गुरु कौन है जो अटके भटके लटके हुए शिश्य को सही रास्ता दिखा दे गुरु कौन है जो पत से ब्रश्ट हुए शिश्य को उसके लक्ष को पाने का मारग बता दे वही तो गुरू है गुरू कौन है जो सिश्य के मनोवल को बढ़ा दे गुरू कौन है जो सिश्य के आत्म विस्वास को बढ़ा दे गुरू कौन है जो सिश्य को उसकी शक्ती से परिचित करा दे वही तो गुरू है इसलिए पूरी कथा सुनाईगी राम तुम किसी साधारन बंस से नहीं हो भईया ये गंगा जी जो आई है न ये आपके वन्ष का प्रभाव है आपके वन्ष का प्रताप है और पूरी कथा सुना दी गंगा उतरणी के आप सभी को तो ग्यात होगा सुर्य वन्ष में सगर नाम के एक राजा हुए है जिनकी दो पतनिया थी सुमती और केसमी सुमती के साथ हजार पुत्र थे और केसमी का एक पुत्र था असमंजस सगर ने असमे ध्यक्डि किया उसमे गोड़ा चोड़ते हैं वो गोड़ा इरश्यावस इंद्र ने चुराया और कपिल मुनी के आश्रम में ले जाके बांदिया सगर के साथ हजार पुत्रों ने घोड़े को बहुत धूड़ा नहीं मिला इतना धूड़ा इतना गुदूड़ा की प्रत्वी को खोद के बड़ा भारी समुत्र बनाया पाताल में गए तो कपिल मुनी के आश्रम में घोड़े को बंधा पाया सगर के साथ हजार पुत्र कपिल मुनी को अपशब्द कहने लगे कपिल मुनी के नेत्र खुले तो उनकी क्रोधागनी में जलके बे भस्म हो गए तब सगर की दूसरी पत्नी केसमी, केसमी के पुत्र असमंजस असमंजस के पुत्र अंशुमान कपिल मुनी के पास पहुचे है और निवेदन किया है कि हमारे पूर्वजों के कल्यान का मार्ग भगवन आप बताईए कपिल मुनी ने कृपा की यदि गंगा मैया आजाए तो धारसंभव है अंशुमान ने तब किया गंगा जी नहीं आई अंशुमान के पुत्र हुए दिलीब दिलीब ने कठोर तब किया पर गंगा मैया नहीं आई तब दिलीब के पुत्र भक्त भागी रग की कठोर तपस्या से गंगा मैया को प्रथवी पर आना पड़ आई लेकिन अभी देवी के रूप में आई है और भागीरत से कह रही है तुमारी प्रतवी पर ऐसा कोई वीर है जो मेरी प्रखर वेग को धारन कर सके यदि है तो ठीक और यदि नई है तो जब स्वर्ग से मैं प्रतवी पर गिरूँगी तो प्रतवी को फाड़ करके पाताल में चली जाओंगी अब भागीरत चिंता में पड़ गए क्या किया जाए क्या करें तब भागीरत ने भगवान शंकर की तपस्या की और भोले नात ने कहा कि जाओ गंगाजी से जाकर की कहो कि मैं उनके वेग को धारन करूँगा और फिर स्वर्ग से जब प्रतवी पर गिरी तो पहले भगवान संकर ने अपनी जटाओं को फैलाया गंगाजी भोले नात की जटाओं में समा गई और एक वर्ष तक सिव की जटाओं में लिप्टी रही फिर भागी रत के निवेदन प्रभगवान संकर ने जब अपनी जटाओं खोली तो शिव की जटा से गहां आई हिमाले परवत पर जिसे हम गंगोत्री धाम कहते हैं और फिर हमाले परवत से पूरे विश्व को पवित्र किया